Bihar Ek Soch के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर आपका बहुत बहुत स्वागत है और मैं हूं आपके साथ हिमांशु कुमार। आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं विधानसभा के दो सीटों पर जो उपचुनाव हुए हैं, Gopalganj और Mokama में, जो चुनाव आज छह बजे खत्म हो गए हैं, उनके Exit Poll पर हम बात करने वाले हैं। कौन सीट से कौन उम्मीदवार आगे है, किसकी जीत लगभग तय है, हम उस पर आज विशेष चर्चा करने वाले हैं। देखिए, दो सीटों पर उपचुनाव हुए Gopalganj और Mokama में। Mokama की बात करें, हॉट सीट बना रहा, क्योंकि एक तरफ छोटे सरकार और बाहुबली अनंत सिंह की पत्नी Nilam Devi जो कि महागठबंधन से उम्मीदवार थी, तो ठीक उनके सामने बाहुबली ललन सिंह की पत्नी जो कि भाजपा से एनडीए से Sonam Devi उम्मीदवार थी, और लड़ाई इन्हीं दोनों के बीच में Mokama में था। और आपको बता दे, Mokama जो कि भूमिहार बहुल एरिया माना जाता है, यहां पर लगभग जो टाल एरिया की अगर हम बात करें तो वहां पे ज्यादातर वोट अनंत सिंह की पत्नी Nilam Devi को मिली है। देखिए, आरजेडी टाल एरिया में लगभग ज्यादातर वोट आरजेडी को मिले हैं, लेकिन अगर बात हम नगर क्षेत्रों की करें, शहर इलाकों की करें, तो वहां पर भाजपा कहीं ना कहीं आगे है। देखिए, जब हम लोगों ने लोगों से बात की हम लोग, तो लोगों का कहना है कि टाल एरिया में अनंत सिंह का पकड़ अभी भी है, हालांकि लेकिन जो शहरी इलाका है वहां पर भाजपा की पकड़ इस बार थी। देखिए, और बात यादव समाज की करें तो कहीं ना कहीं यादव समाज में जो नाराजगी थी, तेजस्वी यादव एक ही दिन दो जनसभा को संबोधित किए, उसके बाद कुछ नाराजगी यादव समाज की कम हुई और लगभग आप कह सकते हैं कि 80% यादव आरजेडी को वोट किए हैं। अगर देखिए टाल एरिया की बात की जाए और फिर अगर शहरी क्षेत्र देखा जाए तो आप कह सकते हैं जो एक समीकरण है, जैसे कि टाल एरिया में अनंत सिंह को ज़्यादा मत मिले हैं, अनंत सिंह की पत्नी को, तो वहीं जो नगर एरिया है वहां पर कहीं ना कहीं भाजपा को ज़्यादा वोट मिले हैं। और उसके बाद यादव समाज में भी बढ़ चढ़कर लोगों ने महागठबंधन को ही वोट दिया है और कुछ यादव समाज बीजेपी के भी तरफ रुख किए हैं। और देखिए, भूमिहार जो एरिया माना जाता है, Mokama, वहां पर आप कह सकते हैं कि 60-40 का समीकरण है, यानी कि 60 प्रतिशत महागठबंधन को, अनंत सिंह की पत्नी को, और 40 प्रतिशत यानी कि 40 प्रतिशत वोट आप कह सकते हैं बीजेपी को गया है। लेकिन शहरी क्षेत्र की बात करें तो उसमें ज़्यादा वोट बीजेपी को मिले हैं और उनसे थोड़ा कम वोट महागठबंधन के उम्मीदवार को मिले हैं। देखिए अब बात हम अगर इसमें कर ले Gopalganj की, तो देखिए Gopalganj में भी त्रिकोणीय श्रृंखला देखने को मिला है। यहाँ पर आप कह सकते हैं क्योंकि Gopalganj में कहीं ना कहीं जो मोहन गुप्ता हैं महागठबंधन के उम्मीदवार और कुसुम देवी जो कि दिवंगत सुभाष सिंह की पत्नी है, इन्हीं दोनों के बीच में लड़ाई था। लेकिन तेजस्वी यादव के मामा साधु यादव कहीं ना कहीं खेला कुछ बिगाड़ दिए हैं। देखिए Gopalganj में जो यादव समाज का वोट था उसमें तेजस्वी यादव के मामा जो साधु यादव की पत्नी चुनाव लड़ रही थी, वो कहीं ना कहीं कुछ तेजस्वी यादव के ही यादव समाज के वोट काटे हुए हैं। और मुस्लिम वोटरों की बात करें तो वहां पर A I M I M Owaisi की पार्टी से भी उम्मीदवार थे, तो कुछ मुस्लिम वोट उधर भी गए हैं, कुछ राजद में आए हैं। कहीं ना कहीं Gopalganj में जो वोटर है वो महागठबंधन, यानी कि आप कह सकते हैं सीधा कि Gopalganj में कांटे की टक्कर देखने को मिलेगी। वहां पर थोड़ा असमंजस है, वहां पर कुछ कहना उतना साफ नहीं होगा, लेकिन Gopalganj में कांटे की टक्कर है आप कह सकते हैं। देखिए टोटल जो मतदान है तीन बजे दोपहर जो तीन बजे तक के थे, लगभग बयालीस प्रतिशत दोनों जगहों पर मतदान हुए। लेकिन जब शाम छह बजे वोटिंग खत्म हुई तो उस वक्त की हम आपको डेटा बता रहे हैं। देखिए Gopalganj में इक्यावन दशमलव चार आठ प्रतिशत वोट गिरे हैं। हालांकि उतना ज़्यादा वोट इस बार नहीं हो पाया है, लेकिन इक्यावन दशमलव चार आठ प्रतिशत Gopalganj में मतदान हुए हैं। और बात Mokama सीट की करें Mokama में, तो Mokama में तिरपन दशमलव चार पाँच प्रतिशत वोट डाले गए हैं। इन दोनों सीटों पर जो आज उपचुनाव हुए हैं, नतीजे हालांकि 6 नवंबर को आने हैं, लेकिन जो हम Exit Poll की बात कर रहे हैं तो इसमें कहीं ना कहीं आप मोटा मोटी कह सकते हैं Mokama में कहीं ना कहीं राजद की पकड़ थोड़ी ज़्यादा है और Gopalganj में असमंजस बना हुआ है, क्योंकि वहां कांटे की टक्कर देखने को मिल सकती है। देखिए Exit Poll एक अनुमान से हम लोग बताते हैं, आगे 6 नवंबर को नतीजे साफ हो जाएंगे। लगातार एक एक अपडेट हम आपको दे रहे हैं, आप Bihar Ek Soch पर बने रहें। चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद।